Hello friends, merry Christmas to all of you from Bharat Rasoi. तो फ्रेंड्स, आज ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ, क्रिसमस का दिन है, आज ये 25 दिसंबर है। और फ्रेंड्स, इस दिन को हम आप लोगों के लिए एक ही बहुत ही मज़ेदार केक की रेसिपी लेकर लाए हैं। फ्रेंड्स, आप हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए और मैं आपको बड़े ही सिंपल तरीके से केक की रेसिपी बना कर बताने जा रहा हूँ। इस केक की रेसिपी को बनाने के लिए फ्रेंड्स मैं शुद्ध गेहूं के आटे का इस्तेमाल कर रहा हूं। तो आइए फ्रेंड्स, हम लोग अब केक बनाना स्टार्ट करते हैं। हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए। और फ्रेंड्स, जो भी नए दर्शक हैं, मैं उनसे आग्रह करना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मज़ेदार रेसिपी की वीडियोस हम आपके लिए लाते रहें। और वैसे सब्सक्राइबर जो सिर्फ व्यूज़ देते हैं मुझे, उनका भी आभार मैं करता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे हमारा और आपका दोनों को भला होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस केक की रेसिपी को बनाने के लिए मैं शुद्ध गेहूं का इस्तेमाल कर रहा हूं। जैसा कि मैंने पहले बताया, तो ये 150 ग्राम फ्रेंड्स मैंने शुद्ध गेहूं का आटा ले लिया। और ये फ्रेंड्स मैं दूध का इस्तेमाल करूंगा, मैं आवश्यकता अनुसार दूध का इस्तेमाल करूंगा इस रेसिपी में। और फ्रेंड्स, ये जो है हमारा डार्क चॉकलेट, ये ग्रेटेड डार्क चॉकलेट है फ्रेंड्स, इसे मैं कद्दूकस कर मैंने कर लिया। और ये फ्रेंड्स ये शुगर पाउडर है और 3-4 बड़े चम्मच ये फ्रेंड्स मैंने बटर लिया है। तो आइए हम लोग इन्हीं सभी सामग्रियों से मिलाकर बहुत ही मज़ेदार केक आपके लिए बनाते हैं। हमारे सबसे पहले मैं इस बॉल में बटर डाल लूँगा। बटर में फ्रेंड्स मैं 8 बड़े चम्मच शुगर पाउडर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब इसे फ्रेंड्स आप अच्छे तरीके से बटर के साथ मिक्स कर लें। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, शुगर ने सारे बटर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया है और थोड़ा मेरे ये टाइट हो गया। तो इसके लिए मैं फ्रेंड्स इसमें थोड़ा सा मिल्क मिलाऊंगा और उसके बाद फिर आप उसे अच्छे तरीके से मिलाएं। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि अच्छे तरीके से शुगर और बटर को मिक्स कर लिया है मैंने। अब इस मिश्रण में शुद्ध गेहूं का जो आटा मैंने लिया था उसे मैं मिला दूंगा फ्रेंड्स। मिलाने से पहले फ्रेंड्स आप आटे को अच्छी तरह से छन्नी से छान लें ताकि जो भी हमारा सॉलिड पार्ट्स है या जो भी मोटा पार्ट है फ्रेंड्स वो अलग हो जाए। सारे गेहूं के आटे को चाल कर मैंने मिला दिया उसमें। अब इसमें आप 2 बड़े चम्मच कोकोआ का पाउडर मिला लें, उसे भी थोड़ा छन्ना से आप छान लें फ्रेंड्स, ताकि कोई भी इम्प्योरिटीज़ अगर हो तो आपका छन्ने में रह जाए।
तो आप इसे हल्के हाथों से फ्रेंड्स छन्ने को हिला दें तो जो भी है वो सारा मिल जाएगा। अब आप इसमें 2 चम्मच बेकिंग सोडा मिला लें फ्रेंड्स। सॉरी फ्रेंड्स, आप बेकिंग सोडा थोड़ा कम डालें, 1 चम्मच डालें, 1 चम्मच के करीब बेकिंग सोडा डालें इसमें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैं इस चम्मच से डाल रहा हूँ, अभी मुझे बेकिंग पाउडर डालना है इसमें। आप देख सकते हैं इसका मेजरमेंट जो है हाफ टी स्पून है, तो इसमें से मुझे 2 चम्मच डालना है, तो इससे मैं चार चम्मच में डालूंगा इसे। 1 2 3 एंड 4, मीन्स ये 2 चम्मच हुआ फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स जो ग्रेटेड डार्क चॉकलेट मैंने बनाया था फ्रेंड्स, आप उसे भी इस मिश्रण में मिला दें। अब फ्रेंड्स केक का बैटर बनाने के लिए आप इसे अच्छे तरीके से मिलाएं फ्रेंड्स। और इसमें मैं पानी का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूं फ्रेंड्स, मैंने जो दूध लिया था उस दूध से ही इस बैटर को मैं तैयार करूंगा। आवश्यकता अनुसार आप दूध को डालें इसमें ताकि आपका केक की तरह की कंसिस्टेंसी वाली बैटर बने। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं केक का बैटर की कंसिस्टेंसी, ये इसी तरह की कंसिस्टेंसी में फ्रेंड्स होनी चाहिए, तभी आपका केक जो है बहुत ही अच्छे तरीके से बेक होगा और उसमें स्पॉन्जीनेस आएगा। और इसको बहुत देर तक फ्रेंड्स इसे मिलाना नहीं है आपको। जब अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और इस कंसिस्टेंसी में आ जाए तो आप इसे मिलाना छोड़ दें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये मेरा एल्युमिनियम का केक मोल्ड है और मैं थोड़ा सा ये बटर ही, ये जो बैटर है मेरा फ्रेंड्स उसे थोड़ा लगा दूँ तो मैं इसमें बटर पेपर चिपकाने वाला हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये केक मोल्ड में इस तरह से मैंने बटर पेपर को चिपका दिया फ्रेंड्स। अब आप इसमें पूरे केक के बैटर को डाल दें फ्रेंड्स। सारे केक के बैटर को मैं ये मोल्ड में डाल चुका हूँ फ्रेंड्स। अब आप इसे हल्के हाथों से टैप कर लें। आप इसे टैप करके फ्रेंड्स इसका जो सरफेस है उसे प्लेन कर लें ताकि कहीं से भी आपकी ये एयर इसमें ना ले और केक आपका अच्छा बेक हो। इसे टैप कर लें फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स ये केक का बैटर तैयार है, अब इसे मुझे बेक करना है। तो आइए मैं बता दूं मैं किस चीज़ में इसे बेक कर रहा हूं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ बेक करने के लिए मैंने कुछ इस तरह से अरेंजमेंट की हुई है, क्योंकि फ्रेंड्स हर घर में ओवन नहीं होता, माइक्रोवेव ओवन नहीं होता है। तो मैं इसे बेसिक तरीके से बताने जा रहा हूँ फ्रेंड्स। मैंने एक अल्युमिनियम का कढ़ाई लिया है, उसमें फ्रेंड्स मैं नमक रखा है और नमक में मैंने एक स्टैंड लगाया है फ्रेंड्स, जिस पर मैं ये बैटर का वो पूरा वो कटोरा जो है मोल्ड है उससे मैं इस पर रखूँगा। तो इसे मैंने प्री हीट भी कर लिया फ्रेंड्स, तकरीबन 20 मिनट तक मैंने इसे प्री हीट कर लिया है। अब इस पर मैं उस केक मोल्ड को रख दूंगा फ्रेंड्स और ढक के तकरीबन आधे घंटे फ्रेंड्स पकाऊंगा। तो इस तरह से मोल्ड को मैंने रख दिया है फ्रेंड्स और इसे मैं ढक देता हूँ। तो आधे घंटे तक फ्रेंड्स इसे पकने दें और वीडियो में एंड तक बने रहिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ केक। और तकरीबन फ्रेंड्स आधे घंटे से ऊपर हो चुके हैं। आइए हम लोग देख लेते हैं हमारा केक बना है या नहीं बना है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स बैटर बिल्कुल ड्राई हो चुका है और मैं एक टूथपिकर से मैं चेक कर ले रहा हूँ फ्रेंड्स। टूथपिकर मेरा ड्राई है, it means कि मेरा केक अच्छे तरीके से पक गया। फ्रेंड्स आप इस तरह के शेप पर मत जाए, अभी मैं डेकोरेट करूंगा तो बिल्कुल चिकना हो जाएगा। हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए। आइए फ्रेंड्स अब इसे मोल्ड को निकाल लेते हैं, थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं फ्रेंड्स, तब इसे डेकोरेट करते हैं। आइए फ्रेंड्स अब केक मोल्ड को मैं पलट दे रहा हूँ प्लेट में और बटर पेपर मैं निकाल रहा हूँ। Wow friends, you can see the texture of my cake, the Christmas cake. Wait, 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 I'm just going to decorate this. Stay tuned till the end of video. तो फ्रेंड्स आइए आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बिल्कुल शुद्ध गेहूं के आटे से बनी हुई केक है। अभी मैं इसे क्रीम डाल के मैं डेकोरेट करूंगा फ्रेंड्स। इसमें जितने भी केक के डेकोरेटिव आइटम्स हैं उससे मैं इसे सजाऊंगा फ्रेंड्स। आप वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो फ्रेंड्स केक को डेकोरेट करने के लिए फ्रेंड्स मैं व्हिपिंग क्रीम तैयार कर रहा हूँ। उसके लिए मैंने एक कटोरा लिया है फ्रेंड्स, उसमें आप बर्फ़ के टुकड़े डाल दें फ्रेंड्स और उस बर्फ़ के टुकड़े पर आप एक बर्तन टिका दें जिस पे मैं क्रीम बनाऊंगा फ्रेंड्स। और इस तरह से मैंने इस बाउल को बर्फ़ के टुकड़े को ऊपर रख दिया फ्रेंड्स। अब मैं इसमें व्हिपिंग क्रीम डालता हूँ फ्रेंड्स। तो ये फ्रेंड्स व्हिपिंग क्रीम है, अमूल व्हिपिंग क्रीम है, आप किसी भी कंपनी का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो अब इसमें ये व्हिपिंग क्रीम को आप डाल दें।
और अब इस व्हिपिंग क्रीम को फ्रेंड्स ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड करना है। तो आप इलेक्ट्रिक ब्लेंडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप जो मैनुअल ब्लेंडर आता है उससे भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। मैं इलेक्ट्रिक ब्लेंडर का इस्तेमाल कर रहा हूँ ताकि मेरा काम जल्दी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं इस ब्लेंडर का इस्तेमाल करूँगा। इस तरीके से आपको चलाना है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स मैं इसमें जो मेरा शुगर पाउडर था, शुगर पाउडर को मैं डाल दूंगा फ्रेंड्स, और उसके बाद फिर से इसे ब्लेंड करूंगा। मैं इसमें 2-3 बड़े चम्मच फ्रेंड्स, आप आवश्यकता अनुसार आपको जितना मीठा पसंद है उस हिसाब से आप इसमें शुगर डाल सकते हैं। अब इस शुगर के साथ फ्रेंड्स आप इसे फिर से ब्लेंड करें। और आप फ्रेंड्स देख सकते हैं ये मैंने ब्लेंड कर लिया। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये जो हमारा है क्रीम जो है कितना मोटा हो गया। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये इसमें चिपक जा रहा है, ये बह नहीं रहा है, फ्लो नहीं है इसमें। तो इसी तरह की कंसिस्टेंसी आपको रखनी है फ्रेंड्स व्हिपिंग क्रीम की, जो कि मैं इस क्रीम को अब केक पर डेकोरेट करूंगा। तो आइए हमारे साथ वीडियो में बने रहिए। तो फ्रेंड्स केक में थोड़ा सा चॉकलेट का फ्लेवर लाने के लिए ये मैं डार्क चॉकलेट को मेल्ट कर रहा हूँ फ्रेंड्स, इस तरह का अरेंजमेंट करके। ये डायरेक्ट फ्रेंड्स इसे हीट पर आप नहीं मेल्ट करें, इस तरह से पानी के ऊपर कटोरा रख के आप इस तरह से मेल्ट करें फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स चॉकलेट मेल्ट होना शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये डार्क चॉकलेट जो है ये बिल्कुल मेल्ट हो चुका है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये मेरा केक तैयार है। आइए इसे डेकोरेट करते हैं फ्रेंड्स। अब इस तरह से ये स्पैचुला है फ्रेंड्स, ये केक का सारा मैंने एक्सेसरीज आइटम अमेजन से परचेज किया था फ्रेंड्स। अब मैं इस पर क्रीम लगा के इसे अच्छे तरीके से इस सरफेस को मैं प्लेन कर लूँगा फ्रेंड्स। और ये फ्रेंड्स केक का ये स्टैंड भी है फ्रेंड्स, आप इसे इस तरह से सर्कुलर मोशन में रोल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने क्रीम को केक पर अच्छे तरह से स्प्रेड कर लिया और इस तरह से ये फ्रेंड्स मैं चॉकलेट फ्लेवर से ये डेकोरेट कर रहा हूँ फ्रेंड्स इस केक को। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए फ्रेंड्स। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स केक अभी डेकोरेट हो रहा है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं केक हमने डेकोरेट कर लिया है। अब इसमें अभी और इसका सीजनिंग है फ्रेंड्स, केक को डेकोरेट करने के लिए इसका सीजनिंग मैं अभी डालूंगा फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स बिल्कुल चोको वनीला है केक का फ्लेवर। और फ्रेंड्स बिल्कुल शुद्ध गेहूं के आटे से बनी हुई केक फ्रेंड्स, आप इसे कितना ज़्यादा भी खाएं ये आपके लिए हेल्दी रहने वाली है फ्रेंड्स। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये मैंने केक को डेकोरेट कर लिया है और ये कितना अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार फ्रेंड्स ये दिख रहा है, बहुत ही सुंदर दिख रहा है फ्रेंड्स। और आपने देखा मैंने इसे शुद्ध गेहूं के आटे से बनाया है फ्रेंड्स, ये हेल्दी केक है। और इसे मैं अब 2 घंटे, तकरीबन 2 घंटे इसे मैं फ्रिज के अंदर रख देता हूँ ताकि ये जो मेरा क्रीम लगा हुआ है इसमें सेट हो जाए अच्छे तरीके से। उसके बाद मैं आपको काट के दिखाऊंगा, हमारे साथ वीडियो में बने रहिए। तो इसे फ्रेंड्स मैं फ्रिज में डाल दिया है मैंने, अब इसे मैं फ्रिज लगा दे रहा हूँ। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स तकरीबन 2 से 3 घंटे के बाद रेफ्रिजरेटर में, 2 से 3 घंटे रेफ्रिजरेटर में रखने के बाद केक हमारा तैयार है बिल्कुल। अब मैं इसे कट करके दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स। तो once again merry Christmas to all of my viewers, merry Christmas. तो फ्रेंड्स ये एक केक का टुकड़ा मैंने काटा है, आप देख सकते हैं बड़ा ही मज़ेदार बना है ये आता है। तो फ्रेंड्स ये मैंने सारे केक को कट कर दिया है, एक टुकड़ा मैंने अलग निकाला इस तरह से। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आज का ये रेसिपी, केक की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ाइए, हमें सपोर्ट कीजिए फ्रेंड्स। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए ताकि इस तरह की मज़ेदार रेसिपी मैं आप लोगों के लिए बराबर लाता रहूँ। तो एक बार फिर से मैं अपने चैनल की तरफ से अपने सभी दर्शकों को क्रिसमस की ढेरों बधाइयाँ देना चाहता हूँ। जय हिंद। आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए सभी फ्रेंड्स को बाय, धन्यवाद।